हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माय चैनल तो दोस्तों स्वागत है आप सब का मेरे चैनल पर जहां हम बाते करते हैं फैशन ब्यूटी लाइफ स्टाइल से जुड़े हुए ओल इन टॉपिक पर और मैं आपके साथ शेर करती हूं अपनी लाइफ का इस परेंज तो दोस्तो का है और जो दीपक जलाया जाता है उसका क्या महत्वए कहने को मतब शिरी हरी कलस का और अखंड जो है लच्मिशोभागे कलस का क्या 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 होते हैं जो जिस दिपक पर हम लोग पैपख जलाते है जिस इसमघा पर नायल रखते है वह विशेश क्या है नारिल के यस वो हम लोग जो आरी लगाते है है रोला का निकलता है वो कारें? कलाज स्थापना कैसे करें? मैं आपको पहले i x चार प्रकार के लिएme 4 और क्रिकर लिए आपको हमें सफेज चंदन, पेला चंदन, अलदी कुं जये चार चिजय आप क मामेर threatened आप ये जो है वो सिपाडी, हल्दी खडी, लॉंग, चावल और इलाइची और एक सिक्का जैसे कहते हैं ना में तामबुल, लॉंग, शिपाड़, इलाइची, चावल ये सब ले लें आप थोड़ा सा चावल ले लें मैं सामगरी को थोड़ा अलग करते हैं ताकि आप देख लाल कपड़ा ले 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 इस तरीके का आप एक मिट्टी का पातर ले सकते हैं आप चाहें तो कोई और भी पातर ले सकते हैं लेकिन लोहे का पातर जल भरने के लिए कलस स्थापना करने के लिए नहीं उसकरते तो लोहे का पातर ना ले आप एक नारियल ले ले मैंने इस न आप काली मिट्टी ले लें, मैंने इसमें रखा हुआ भी वैसे आप लोग इसमें ना रखें, क्योंकि मैं सिर्फ आपको दिखा रही हूं कि आप डबरातरी में कैसे कलस स्थापना कर सकते हैं, तो आप इस टाइप की प्लेट की जगे मिट्टी की प्लेट ले लीजेगा या और इनहें एक दिन पहले पानी में भीगो लीजेगा, मतलब कहने का मतलब यह है कि आप एसे एक दिन पहले पानी में डẹल दीजेगा तो यह ऐसे प्षूल जाएगा ठीक है आप इस तरीके से भीगोग रखेगा और आप देखीगा कुछ जो जो खराब हो एमोरा जिसमें नहीं आएगी जैनती कहते हैं जैनती नहीं आएगी वो उपर उपर आ जाएंगे जिन में जैनती आएगी वो नीचे बढ़ जाएंगे तो जो उपर आएगे उनका यूज नहीं करना उन्हें जो है फेक देना है जो नीचे बढ़ रहेंगे उनका यूज करना उसमें जैनती चलिए हम शरू करते हैं तब तक हस्बेंट जो है और ये अशोख के पत्ते लेले ले जिसे हम लोग अमरित कलश कहते हैं इस कलश को हम लोग यही मान के स्थापित करते हैं, इसमें सभी देवी देपता बास करते हैं, लच्छमी का स्वरूप माना जाता है कलश क्योंकि ये भी समुद्र मन्थन के समय, समुद्र से अमरित कलश निकला था, सारे अमरित जल जो इसमें थे, और आप चाहें तो अगर आप चाहें तो इसमें आप दूद्ध भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इस जल को सौयम पीती हूं, दूद्ध इतने दिनों में हो सकता है, थोड़ा सा पाने को कर देगा रियक्त, तो मैं दूद्ध नहीं डालते हूं, अब चाहें तो डाल सकते हैं, एक दिन के कलस इस्थाप तो आपको टोने में असानी रहे दिग तर्सकें जे और आप निशन्त रहें। जहनती बहुत ही आसा नहीं निकले, इस पांग को आप बहाद相 biased, मैं आपकी सामने करें करें। इस तरीके से, मैंने ये पानी निकाल दिया है, और आप दुर्गा जी का नाम ले के, सबसे पहले गड़े जी का नाम ले, क्योंकि ओम गंगर पते ही नमा, ओम गंगर पते ही नमा, ओम गंगर पते ही नमा का नाप चाप कर सकते हैं, और आपको अगर कोई मंतर नहीं आपता, आप ओम नव दुरगे नमाका भी जाप कर सकते हैं, बस आप यही नाप जाप कर लेंगे तो हो जाएगा, तो जैनती को आप इस तरीके से जो है वो छिड़कने, पूरे में छिड़क दीजे, मैंने कम ली है तोड़ी सी क्योंकि मैं सिर्फ दिखाना चाहरी थी आपको, आप वो लीजेगा, अच्छे से कम अच्छे, जितनी अच्छी जेन भी है उतनी घनी घनी आएगी और आप एसा भूकत कर लिजेगा, भूण अगरम सी कब बस आप ऐसे और इस पर रोज जो है वो पानी छड़किएगा दूनों समय आप जब सुभा मंदिर में पूजा करने आए तब भी पानी छड़किएगा आप जब शाम को आए तब भी छड़किएगा ठीक है और हस्बंड जी ने जो है वो तैयार कर दिया है मुझे लगता है क कलश आप दिखा दिजिगा एक स्वास्तिक में बना के दिखा दूँए ना तो सब लुग बना लेते हैं वैसे स्वास्तिक जो नहीं बना पाते उनकी लिए तो फ्रेंड्स आपने जो है वो जैनतीस तरीकी से बोलेनी है फिर आपको जो है इसी के अंदर कलश रखना है आंदी का ले सकते हैं तामे का ले सकते हैं पीतल का भी ले सकते हैं लेकिन आप लोहे के पात्र और प्लास्टिक के पात्र का यूज ना करें कभी कभी बचारें बहुत खुबसूरत से रंगे चुके से आते हैं तो लगता है कि बहुत अच्छे पात्र है उनका इस्तेमाल यह आप ध्यान रखिए का तो अभी मैं आपको दिखाती हूं कि कलस कैशे रखना है एक्शली मुझस से जादा अच्छे तरीके से जो है वह हस्बेंड कर लेते हैं और नवरात्री की पूजा में जितना भी स्वास्तिक बनाने का काम होता है वो सारे काम वही करते हैं क्योंकि वो बहुत अच्छे से डिजाइन बना के और मतलब अच्छे से करते हैं और हर काम को वो जो है बहुत अच्छे से करते हैं तो आप देखें, ये उन्होंने हल्दी का स्वास्तिक बना दिया, ये उन्होंने ये वारा स्वास्तिक बना दिया, ये उन्होंने ये स्वास्तिक बना दिया, और कुछ लोगों को ये स्वास्तिक उल्टा लग सकता है, तो कोई ये ना समझे कि उल्टा बना है, ये बना सीध स्वास्तिक बनाने की कोशिश की तो आपका कलस जो है हिलेगा और जब एक बार कलस में जल भड़ जाता है तो कलस को हिलाया नहीं जाता इसमें सारे देवी देपता बैठे रहते हैं तो कलस को जो हो हिला तो बह keynote से आप जो 나는 हस्वास्तिक बना दिया है तो चार स्वास्तिक को जो है इस पिरकार से रख दीजिए, तो अच्छे से रखिएगा ताकि जब जैंती निकलेगी ना तो यह हिलेगा, यह गिरे ना कहीं तो आप इसे अच्छे से ऐसे करके, बत्रों अच्छे से रखिएगा, जैंती निकले भी तो इह कोई दिककत ना हो, यह आराम से रहें, और फिर आप जो है वो इस तरीके से इन्हें यहां पर भी अच्छे से कुम-कुम चार डॉट्स जो है वो लगाते रहिएगा कलश को अच्छे से सजाईगा क्योंकि जितना अच्छा कलश सजेगा उतने आपके भाव प्रभू के प्रती प्रकट होंगे सारे भाव निकल के आएंगे तो आप अच्छे से करिएगा ठीक है मैं आपको हो सकता थोड़ा डीप ली ना समझा पाऊं मैं बस सरिफ आपको एक रफली करके आइडिया दे दूं कि ऐसे करना है तो यह हमने कलस में अपनी डॉट्स रख ली है प्याली में भी लगा दें थोड़ा सा और अब मैं जो है उसमें है क्या करें हैं आप गंगा यल पढ़ा गुआ था उसमें थोड़ा सा ओधा करें च्रिए मैं डाल लें अब भी जाब कर सकते हैं और को अष्या विजन गोजकरSकते हैं माल अचमी का घंभी पूजकरSकते हैं तो जो भी आपको आता है आप उसे कर सकते हैं पूजा में सीधे हाथ का प्रियोक करे और यह गदा की भी कर सकते कुछ दोनों हाथों से कातते हैंhehe इसमे दोनों से करक процिते हैं इस तारीके से आप इसमें जल भर दें को कि उसके बाद जो है today samewarzी अपना सबसे पहले जो हिसमें डालई जाती है अफली डाल दें यी सिपाड़ीट्र जाल दें यह आप एक अलाइशी डाल दें आप नो डाल यह टांबुल डाल दो आप इतनी चीजे डाल दे Stall alignable सेहने जरूर सजाए खार करणा जो है किला पां तो आप टनी ऐर प्राम चैंप का इस आप रॉहार अच्छे शोप बाले अच्छे से आहिप ज़िए और इसे यहां पर डोगें और इसे यहीं पर छोड़ दीजा तो यह आपowment कलोच कलावा बन गडिया है और कोशिश करें कि यह हिलेना ठीक है और इसके बाद आप जो है अशोक के पात्र जो है वो इसमें डाल दें अशोक के पात्र डालने के बाद आप अशोक के पात्र को अच्छे से जो है वो सजा ले पत्ते होते अच्छा पात्र गलत बुल गई मैं सौरी मैं ध्यान ने दिया तो सौरी फेंड्स इनहें पत्ते कहा जाता है तो आप अशोक के पत्तों को अच्छे से सजा लिजे। अच्छे से इसमें कुम-कुम, चंद्न सब कुछ सजा लिजे। क्यूंकि जब अच्छे से सजाखे रखेंगे तो थोड़ा ऊपर को लगा दे। नीचे के साइड लगा दी आपने चले कогा है आप इसमें आम के पत्ते भी छोड़ सकते हैं यह दोनों इस पत्ते लगाए जाते हैं तो आप यह दोनों ही पत्ते घंसे और नीचे है उसमें कुम कुम तो ढक्राइब दिखाएब इक ऋर पियाले रख दें तो आपने जो ही पत्ते हैं उन्हें सेट कर लें और आप चाहें तो पहले रख लें उसके बास सजाएं मैं आपको पहले जिल्दिल इसके दिखा रहे हूं ताकि आप लोग समझ पाएं देख पाएं कि कैसे कैसे करना है तो यह आपने इस तरीके से सजा लेना है इसमें देखिया हजबने सब में जो है कुम कुम चंदन लगाया है तो आप भी इस तरीके से लगा ले अब आपको करना क्या है आपको चावल लेना है और इसमें भढ़ देना है कुछ लोग इसमें कुछ लुक जर् 만र्ते हैं मैं जो है जुँ है वो चावल भडन तो चावलगंडित नगो चावल करें सेयं तो तो किन अदिम कि अड़ धर कहीं भाना में अफिर Khi Remove दूसरी चीज है कि ये कलस स्थापना हम लोग अपने हर मांगलिक कार को शंपून करने के लिए करते हैं और इसमें सभी देवी देपताओं का बास होता है तो हम यह मानते हैं कि सभी देवी देपता इसमें आके प्रकट होंगे और ये मांगलिक कार को संपून करने के लिए ही हम लोग स्थापिक करते हैं और हर विशेश पूजा में हिंदु धरम में हर विशेश पूजा में हर जो ऐसी पूजा जहां आपको लगता है कि हाँ जरूरी उसमें ये स्थापिक जरूर था वो नवरात्री हो, गड़े सुट्सब हो हर तालिका तीज हो, हर याली तीज हो जन्मास्क में हो, कुछ भी पूजा हो कलस स्थापना जरूर होती है उसमें नहीं होती है लेकिन पूजा में होती है उसमें पूजा में अंतर होता है तो ये स्थापना जो है वो उसमें नहीं होती है बस देने आप और अभी मैं आपको यहीं पर एक चीज समझा दूँगी आप लोग को अगर कन्फ्यूज हूँ तो मैं आपको समझा दूँगी देखिए हग मैंने किकने प्यार से स्वास्तिक बनाया है जी हाँ बहुत अच्छे से करते हैं अब मैं आपको थोड़ा से साइड में करके हलका स दिखा दूँ आप लोग कभी भी नारेल को ऐसे ना रखें कलश में आप लोगों ने देखा है मैंने कई लोगों घर में देखा आप लोग कैसे करते हैं आप लोग बहुत अच्छे से करते होंगे लेकिन मैंने देखा है कुछ लोग फिल्मों का देख लेते हैं तो उस तर पूरव दिशा में है तो अगर इस तो आपको थनकी हानी तय है तो आप इसारी के से ना रखें देखें ये जो है ये ऐसे लगा होता है नारियल पेड में आप जब सूखा नारियल लेंगे जो उस टाइब काता है वन में डालते हैं तो आप देखें यहां पर नारियल की मुख और जो है वो आखें होती है नेत्र और मुख दोनों चीजें होती तो इसे लच्छमी का शौरूप कहते हैं कुछ-कुछ लोग इसे बली के रूप में भी माल लेते हैं कि जीशनारियल लेती है इसे टो यह जो मुख होता है वह व्यक्ति की तरफ होता जैसे कि आप देख रहे होगे यह उल्टा-साइडा आपकी तरफ है अगर आप केमरी से अंज पा रहे हो और यह मुख का साइज है यह मेरी तरफ है कहने के मतल़ना पूजा करेंगे तो यह आप इसे जो है इसे तरीके से कपड़े में अच्छे से फोल्ड कर लीजेगा ये लिया हमने कपड़ा और इसे हम लोगों ने कर दिया है जो है और इसी को आप जो है कलावे से इसी में लोग अपनी मननत मांगते हैं जो भी है हमने माना जैसे कि हमारे नवरात्री का जो पूर और इस तरीके से आप उसमें कलावा बांदे, आप स्वयम से स्थापना कर सकते हैं, अगर आप किसी ब्राहमर देवता को नहीं बुलाना चाहते हैं, तो आप ये स्वयम से घर में कर सकते हैं, मैंने बहुत ही संपूर विधी बताई है, और आपने देखा दोस्तों, ये मुख है, इनका दिख रहा होगा, आपको ये मुख है, ये मेरी तरफ रहेगा, ये यहां है, ये यहां रहेगा, इस तरीके से आप जो है, वो कलस्की स्थापना करें, जी, और मैं थोड़ा उपर तरके दिखा देती हूँ, ऐसे, जी, तो आप समझ पा रहे होंगे कि ये हमारी ज कर सकते हैं, नौ दिन का संकल पर यहां से ले, इसके बाद आपको क्या करना है, मैं बो बता रहे हैं, आप यहीं साइड में, या अपने तरफ जहां आप बैठें, वहां एक पान का पत्ता रखिएगा, अगर आपके पाद छोटे वाले गणपती जी नहीं है, तो आप सिप पूजन करने से पहले, आप एक बार जो है, वह गड़पती पूजन पहले करिएगा, तो आप वहीं पत्ता रख लीजेगा पान का, क्योंकि वह नौ दिन तक रहेंगे, उसके बाद आप उनका भूमे विसरजन कर सकते हैं, इसका क्या करना है, यह मैं आपको, वीडियो में उस नदी में रख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पानी भी रहता है, मिटी भी रहती है, तो यह पानी और मिटी में वलीन हो जाएंगे, आपका रहा नारील, और यह कलस का पानी, यह कलस का पानी, आप अम्रिद समान हो जाता है, 9 दिन बाद, और 9 दिन के बाद जब आप पूज इस नारियल को फोड़ा नहीं जाता तो आप गड़ा खोद कर या किसी गंबले में आपके बढ़ा हो तो आप इसका जो है वो भूमी वी शर्जन कर दें इन पत्तों का इसमें है चावल इन चावलों को आप अपनी रसोई घर के चावल में मिला ले ताकि भगवान की बरकत औ हल्दी आप चाहे तो पीस के सबजी में डाल सकते हैं नहीं डाल चाहते हैं आप भूमी भी सर्जन कर लिजे लॉंग से पाड़ी को आप खा सकते हैं बहुत अच्छी लगती है भीगी भीगी बहुती मिट्टी की सोंदी सोंदी कुश्बू आती है तामुल जो इसमें हमने बुद्धी जी भी भाई बहन जो होते हैं वो हो सकता इसे भी नहीं जानते हूं कुछ लोगों मैंने देखा इस तरीकी से रखते हुए तो किरप अगर कैसे ना रखें आपना दिल का ये सही तरीका है इससे आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी माता लच्छमी की किरप की तरफ रखेंगे तो धन की यहानी होगी तो ये तीनों मैंने आपको बहुत ये महातुपूर जानकारी दिया मुझे यकीन है कि आपको मिरी जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी आपके लिए उप्योगी नहीं होगी तो फ्रेंड्स ये नवरात्तरी स्पेशल कलर अगर आप लोगो को कोई और कंक्यूजन हो या कोई रगे जो आप चीज नहीं समझ पाएं मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा मैं कोशिश करूंगे आपके सवालों के जबाब देने की नहीं हो पाएगा कि किसी को और भी निसा है तो मैंस पर दुबारा से वीडि अच्छे से पूजा करिए जो बत रहते हैं सफ्पतिं स्वाह पार करिए नौंद डेवी जी के दिन है तो बहुत अच्छे से अडेवी जी का नाम लीजिए और बस पूजा पाट करिए तो मैं मिलती है ऊठ से नेक्स डी ओर्डूमि despировать आ के लिए अब लोग कया बोल हम ci sty动 नेक्स वीडियो में दोस्तु तब तक के लिए बाई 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 बाई